तो इस तरह से यहाँ कोई डिस्टर्बेंस होगा, इस तरह का हम लोग का कोई ख्याल नहीं है।
शीतकालीन सत्र से पहले जो कार्यकारी सभापति हैं विधान परिषद के, उनसे ये सवाल पूछे गए कि कहीं तो कई सदस्य लोग जिस तरीके से हंगामा करते हैं सत्र के दौरान या तोड़फोड़ करते हैं, उस सवाल पर सीधे तौर पर उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, हमारे सदस्य जितने भी हैं वो पूरी तरीके से जो है वो सही हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। वहीं उन्होंने कहा कि इसके लिए कार्यव्यवहार के एथिक्स कमेटी बनी हुई है जो पूरी तरीके से इस कमेटी के सदस्यों पर नज़र रखती है और हमारे सभी सदस्य अनुशासन रहते हैं। यानी कह सकते हैं कि जिस तरीके से शीतकालीन सत्र के दौरान अगर हंगामा होता है तो उसके लिए कमेटी बनी हुई है और वो कमेटी जो है पूरी तरीके से नज़र रखती है सब लोगों पर, सभी सदस्यों पर, और शीतकालीन सत्र जो है वो शांतिपूर्ण तरीके से चलने वाला है। कोई ऐसी बात नहीं है जो हाउस को लेकर कोई डिस्टर्बेंस नहीं हो सकती है। ये तमाम चीज़ें आज जो है वो जो कार्यकारी सभापति हैं विधान परिषद के, उन्होंने जानकारी दी है शीतकालीन सत्र को लेकर। क्या कुछ कह रहे हैं वो हम आपको सुनाते हैं।
आने वाले सत्र तो हमारे यहाँ तो हम लोग देखते हैं कि बराबर शांति से गुजरता है, सभी माननीय सदस्यों का सहयोग होता है, सब माननीय सदस्य चाहते हैं कि हमारा जो प्रश्न आवे उसका उत्तर सरकार दे, तो इस तरह से उन लोग को एक जिज्ञासा रहती है। और अपर हाउस है तो इसका कुछ थोड़ा सा आचरण भी दूसरा होना भी चाहिए। तो इस तरह से यहाँ कोई डिस्टर्बेंस होगा, इस तरह का हम लोग का कोई ख्याल नहीं है। अनुध्यान में कभी हम लोग सोचते हैं, कभी कोई बात होती है भी तो माननीय सदस्यों के आग्रह करने पर हम देखते हैं कि सब शांति हो जाती है और सब लोग अपने उच्च आचरण से लोग चाहते हैं कि एक उदाहरण दें। क्रम है, क्योंकि ये नई व्यवस्था शुरू हो रही है, इसलिए परफेक्ट हो इसके लिए ट्रेनिंग की आवश्यकता है। तो ट्रेनिंग का कार्य शुरू है। अभी हम नहीं कह सकते हैं कि परफेक्शन की तरफ हम लोग चले गए हैं, जानकारी प्राप्त करनी है, कैसे चलेगा क्या होगा, तो उस दिशा में हम लोग कर रहे हैं। इसमें माननीय सदस्य लोगों को भी ट्रेनिंग दी जा रही है और यहाँ के हमारे जितने कर्मचारी हैं उन लोगों को भी अलग से ट्रेनिंग दी जा रही है।
प्रेस को भी दिया।
हाँ, और आप लोग को भी, प्रेस को भी बुलाएंगे, हम लोग प्रेस को भी बताएंगे किस तरह से काम।
बुलाए गए थे, फिर बुलाया जाएगा।
बुलाए गए थे, फिर बुलाएंगे। जब तक के लिए आप लोग ट्रेन नहीं हो जाए तब तक हम लोग बुलाएंगे। <laughs>
तो आपने साफ तौर से सुना कि किस तरीके से उन्होंने कहा कि एथिक कमेटी बनी हुई है जो पूरी तरीके से सदस्यों पर नज़र रखती है और कार्रवाई, जो भी कार्रवाई अगर गलत तरीके से करते हैं या हंगामा करते हैं या तोड़फोड़ करते हैं तो उन पर कार्रवाई भी की जाती है। तो ये तमाम चीज़ें उन्होंने शीतकालीन सत्र से पहले ये तमाम जानकारी जो विधान परिषद के कार्यकारी सभापति हैं अवधेश नारायण सिंह, उन्होंने ये जानकारी दी है। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD News।